दोस्तों लेकर आयों आपके लिए एक और बरति का अपडेट जिसमें छोल्जर जर्णल डियूटी जिसमें एज 25 से 20 साल छोल्जर टेकनिकल, साधे 17 साल से लेके 23 साल छोल्जर अप्लिक क्टीपर भी सेम एज हो जेट समेंट 10 वी और अठ वी पास वेकेंसी की हम बात करेंगे तो मेरे साथ बने रही है मिनिमम हाइट 160 GD के लिए 157 टेक्निकल के लिए प्लेक के लिए 160 और सेर्टमेंट के लिए 160, 160 और वेट सब के लिए 48 kg यहाँ पे चलने वाला है आपकी मिनिमम चेस्ट तो 77 होनी चाहिए फैलाने के बाद 5 सेंटिमेटर अब हम बात करते हैं इसके लिए कौन को ने प्लाई कर पाएगा उसके पहले आपने वीडियो के निचे जल्दी से कमेंट कर देना है कि आपकी स्टेट कौन सी है ताकि वो मेरी नजर में रहे और जैसे ही उसकी बरती आए मैं उसका अपडेट दे दू तिलाल मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि यह जो बरती आई है यह होने जा रही है किन डिस्टिक्स की होजाई, विश्वनात, नगाउन, सोनितपुर और मोरिगाउ आप लोग अगर अपनी बरती देखना चाहते है, स्टेट की तो वहिया मैं बोला चाहूँगा, विजट करो, समझाएकर.in के इस पेज पे क्योंकि काफी सारी स्टेट की बरतीया यहाँ पे आई है तो नोटिफिकेशन है, लास्ट डेट यहाँ पे बताई होती है, देली है, महरास्टरा है, 27 नवंबर लास्ट डेट नोटिफिकेशन है और कोई अप्लाई करना चाहे, तो एक काम करेगा, वो बिलकुल नीचे आएगा, देखो नीचे कितनी बरतीया अपडेट की हुई है तो यहाँ पे, यहाँ पे मिलेगा अप्लाई का लिंक और यहाँ पे आपको मिलेगा, वीडियो कैसे मतलब अप्लाई करते हैं, वो वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएगी प्रजिक्स कमिस्ट्री मैथ आपने पढ़ा होना चाहिए, इंगली सब्जेक्ट भी आपने पढ़ा होना चाहिए, आपके 50% ओवराल मार्ग चाहिए, सभी सब्जेक्टों में 40-40%, अगर बात करें क्लर्क स्टोर कीपर की, तो 60% बारवी के अंदर चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में 50% आपके हर एक सब्जेक्ट में होना यहाँ पे अनिवारिय है, और आप लोगों ने इंगली सब्जेक्ट साथ में math, या फिर account या फिर bookkeeping ये बारवी के अंदर पढ़ा होना बहुत दरूरी है, या देखें, इंगलीज तो पड़ी ही होनी चाहिए, उसके साथ math या account या bookkeeping थिक है, तो 50% इसमें भी होने चाहिए, ट्रेट्समेन के लिए 10 मी पास, बश्च 33% हर एक सब्जेक्ट में, और ट्रेट्समेन 8 मी पास भी है, जिसमें आप SY housekeeper, MS keeper की post के लिए apply करेंगा, और minimum 33% आपके इसके हर सब्जेक्ट में होने जरूरी है, बात करते हैं relaxation की, तो अगर आपको किसी ने गोद लिया, relation का certificate या sports के है, तो यह यह 2-2 cm की height में छूट है, chest में 1-1-1-3, तो यह जिनके पास certificate होगा, पहले करेगा, उसको मिलेंगे कितरी marks, मिलते हैं, 48 marks, और जो 30 second के पहले कर लेगा, उसको मिलेंगे 60 marks, याद रखेगा, यहाँ पे आपका एक jump भी होगा, जो आपने सिर्फ 9 feet का लगाना है, और जो की qualify करना है, pull ups होगे 10, जिसमें मिलेंगे 40 marks, 9 pull ups होगे, जिसमें मिलेंगे 33 marks, 8 pull ups होगे, जिसमें मिलेंगे 27 marks, 7 pull ups होगे, जिसमें मिलेंगे 21 marks, और 6 pull ups होगे, जिसमें मिलेंगे 16 marks, याद रखेगा, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपने qualify करना है, nothing else, zigzag balance को भी qualify ही करना है, और अगर आप GD के लिए apply करते हैं, तो physical पर ध्यान दीजिए, बाकी पोस्टों के लिए आपको जो है, किसमें ध्यान देना है, रेटन के ओपर, तो इसमें आपका admit card होना बहुत ज़रूरी है, 10 मिलेंगी marks, बाकी जो certificate है, domicile, caste, religion, school, character, बाद में भी बनवा सकते हैं, main जो बरती पे चाहिए, admit card, आपकी photograph और आपकी marks लिप्लोमा, तो ये कुछ documents है, जो बरती के लिए आपको चाहिए होगे, एक affidavit है, ये ज़रूर बना के जाहिएगा, क्योंकि इसकी भी ज़रूरत आपको पढ़ेगी, इसकी notification यहाँ पे है, 28 December last date है, 14 November से ये बरती शुरू हो रही है, जाने कि अभी form शुरू नहीं हुआ है, मैं आपको यहाँ पे एक चीज और बता दू, कि इसका जो admit card है, वो 29 से लेके 12 January के बीच में आ जाएगा, ओके friends समझ, आया क्या?